हलो एवरिवान जैजुवार जैचेटिसगर्तु इस वीडियो में हम लोग देखने वाले एक स्पेसल टाइम टेबल के बारे में जिससे आपकी जो बढ़ाई या बहतर हो पाए एवरेश से हाई लेवल की ओपाई ठीक है तो वीडियो को बहुत ध्यान से देखना और किस्ट टैंथ के लिए बना रहा हूं या पर्टिगुलर किसी क्लाश ट्वेल्ट के लिए बना रहा हूं ऐसा नहीं वह नाइन टू लेकर के ट्वेल्ट के अमारे जितने भी चोटे भाई बढ़ने सभी लोगों के लिए है वीडियो तो ध्यान से देखना क्लास 9 या 12 में आप है आपको एक इस पेसल टैंटेबल के जरुबत पड़ेगा कि सब्सक्राइब कि आपको अगर आप टैंटेबल मान कि चलो चुस्य बजे उठते हो चावश बजे उड़तों इस तरीका से टाइम टेबल कि चाय बजे से अगर अगर आप जो है जो है छै बजे करना है गड़ीट पढ़ना है अपने मंस ऐसे सब्जेक्ट करते जाते फिर आठ शे नौ जो है नहाना खाना है पिक है फिर हम इसकूल चले गए मान की चलो नौ बज़े से चले गए तो नौ से आपका बोल सकते हैं अगर आप लोग कई बच्चों का मारिंग इवनिग इसकूल अगते है हम ईस्ट का कोडिंगि लेते हैं 9 बज़े से उन लोग तियार होना उन लोग को इपड़ जाता है तो लगबख उनलोग का 4 लेकिन गुठी उसको फॉलो नहीं कर पाओगे कभी भी पहली चीज़ तो इन्न चीजों को याद रखना इस तरीका जब टाइम टिवल बनाओगे कि मुझे इतना बजी उठना इतना बजी खाना खाना इतना बजी खिलना अगर एक जेट फिक्स टाइम बनाते रहेना इस तर पूरा नहीं कर पाओगे ठीक है यह मैं बोल रहा हूं कि इसको आप खुद पूरा नहीं कर पाओगे कर लोगे तिन दिन चार दिन पांस दिन हो जाएगा लेकिन एक दिन ऐसा आएगा कि आप इस चीज से एकदम तंगा जाओगे आपकी बॉड़ी ठाग जाएगा अरे नहीं होगा अब हम से यह आप नहीं कर पाय रहे है या एक दिन भी छूटा इधर की बीच के लासी यह नहीं हुआ तो वह नहीं हुआ इस तरीकस्त फिर आप परशान हो जाओगे मतला इसको आप खुदी नहीं कर पाओगे दूसरी चीज आपको देखो अगर इस टाइप के अग आपका ध्यान जो है ध्यान पढ़ाई से जञदा कहां पर लगेगा आप सबको पता जलगा पढ़ाई से ज्ञदा है और घरी पर लगे करो साथ बज़र रहे है कि जैसी होगा तुम मैं मुझे यह करने आप यह नहीं देखोगी कि कौनसेफिक्ट क्लिए हुआ कि नहीं आपकी मैट्स जो बना रहे थे वो बना की नहीं यह भूल जाओगे और आप जीतना हुआ उत्ता छोड़के आप अगली में चले जाता है क्योंकि आपको टाइम टीबल के चलना है इस तरीका समझरली बहुत से बच्चे ऐसे करते हैं इवन हम भी अपने टाइम में इसी टाइप से करते थे बट हम से पूरा नहीं होता था और हमारा झशां जो है इस तरीका से और यह वीडो जो है बहुत से बच्चों से बात करने के बाद बाद बनाया जा रहा ताकि सटिक वीडो जो है आपके लिए बन पाए ठीक है तो फालो कर पाते हैं कि नहीं सी जो को भी जरू बताएंगे तो हम लोग आगे बढ़ते इस वीडियो पर जो है आपको याद रखना कि स्टैप की टैम टेबल नहीं बनाना है फिलहाल जो इस वीडियो में बत कर रहे हैं अब देखो नेश्ट मैं देखो जब से रिजल्ट आया ह थे नाइन तौरपट धैजि क्लास वाले उन लोग जाणे तो उन्हें बहुत से लोगों ने पूछे भाया जू Empire Bank में को ऐसा सौवब कि देव में पढ़ने वाला अच्छा है कि नाईड में तुम आपको बता दू क्या कुछी ये पर ऐसा लिखा है कि आपको कौण से चुछ करना है वो आपको अपनी हिसाप से चुछ करना है अपनी हिसाप से याद रखना अगर मैं बोल दू कि रात में पढ़ना अच्छा है तो आप रात में पढ़ने लग जाओगे लेकिन क्या होगा आपका दिमाग तो सही से काम नहीं करेगा न क्योंकि जैसे आपका बॉड़ी तो किस टेप से हिलें जा रहा है और दिन इस तरीक बल lives कह लोग क्या करते इसततरीकासे माँ चिलो हमारीज़ी में खानाइक करते ने ना इत्म मैं खाना आइसा सब्सक्राइब एक शolesome करने में खाथ यहां पर पढ़ाई करते हैं तो आप किसी में आपको जिसमें पढ़ाई कर सकते हैं तो याद रखना वह आपको चुछ करना है कि आपकी बॉड़ी की स्टैप के और साथ ही साथ आपकी घर के महौल को भी देख लो इस टैप से आपके घर एक्दम पब्लिक पर कि अगर गली में भी चल रहे हैं गाउं में घर गली तो यहां पर यहां अगर वाले लोग भी बात कर रहा हैं आवाज यहां तक आती है तो उस सब के हिसाब से आपको चूज करना है कि डे में आपको पढ़ाई करना लेकिन पढ़ाई तो करना है अब देखो बहुत जैसे मैं देम वाले लोग चल आते हैं मैं लोग ऑपने हिसाब से करूभ ऑफ से तो आप खेलो आप कब तक करो जब तक वो आप के 컨्ट्ोल में है वो लेकिन वह गेम ऐसा हो गया भई कि बोल सकते हैं आपको खेल रहे हैं मम्मी बोर रहे बिटा खाना खा ले लेकिन आपके काम में कुछ जाएगा तब तो क्योंकि यह चीजों को समझते हुए टाइम टेवल अमदलब आपको टाइम कैसा खरना है इस टैप से जो फिक्स करना कि आप जिस टाइम पर भी कॉंफर्टेबल हूँ उस टाइब से आपको करना है ठीग है फिर नेस्ट चलते हैं व्लोग निट टू क्लासिफाइज अब देखो यहां पर में जो हम पार्ट है में पाड़ बोल सकते इस वीडियों कि मैं स्क्षण है नेट टू क्लासिफाइज किसको टाइम और सबचेक्ट को आपको यह देखना है जहां से सुनेंगे आपको यह देखना है कि कि अपकी जो चार बजे जो पढ़ा हूँ मुझे चार साल तक याद रहेगा ऐसा मेरे साथ होता था तो तो मैं रात भर जगाँ हो चार दिन भी यादने रहे तो क्या मतलब कर तो हर किसी बच्चे का अलग-अलग होता ही हर लोग नहीं कर से तो वहां पर देख लेना तो देखो यह जैसे मैं मुझे सुबवर उठके मैं चार सल तक मानकी चलो मुझे वह चीजे याद है तो वैसे टाइम को आपको क्लासिफाई करना है वो गोल्डन टाइम आपके लिए याद रखना वो गोल्डन टाइम को अब जितना जल्दी हो सके माग कर लो कि हाँ यह टाइम मेरे लिए गोल्डन टाइम है इस टाइम पर अगर मैं पढ़ा तो बोट पी साल अच्छा कर सकता क्लास 9 11 12 किसी भी क्लास में उसमें अच्छा कर सकता हूं या कर सकते हूं इस चीज़ों को समझ आपको गोल्डन टाइम जो है चूज करना है कि कौन से टाइम है आपके हो सकता है आप रात को जब सब लोग घर में सो जाए सांथ हो जाए 10 से 12 जब पढ़ोगे मैं तब उस टा बात करते ना तो बताते थे कि यह करेंगे मैं राद भर पढ़ाँ तो मैं भी सुता रहे मैं भी बारा बज़े तक पढ़ा मैं एक बज़े तक हूं ऐसा सो सब बट ऐसे आपको नहीं करने आप जिस टाइम पर कॉमपोटेबल हो उसी टाइम पर ही आपको क्या करना है पता चल जाता है कि हम किया किस टैंब पर कॉमपटेबल बट बहुत से वचे ऐसे होंगे जिनको नहीं पता भटे कि कि वह इस्से पहले पढ़ाई कि यह नहीं है तो वैसे बच्चों को मैं एक ही सलाह देना चाहूंगा कि आप लोग बढसे पहले तो बैठो और करकरके एक कि आपको किसे में पड़ाई एपसे में फटाइबρέ धना पड़े ठू process करना पड़े अगर वह से करते हो तो आपको क्या करना पड़ेगा अगर विसकी से ते किस टाइम में वहां क्लासे सोती है उस हिसाब से आपको सेडूल सेट करना पड़ेगा आपका टाइम बनाना पड़ेगा है तो आपको उन चीजों को भी ध्यान में आपको रखना है अब देखो यह गोल्डन टाइम आप डिसाइड कर लिए दैन आपको उस टाइम पर एक सब्जेक्ट डिसाइड करना है कि जब उस टेम आपका दिमाग बहुत अच्छा है तो आइसा नहीं कि आप नॉर्मल से हिंदी पढ़के बैठे हो आपको अच्छा सब्जेक्ट चूच करना पड़ेगा जैसे कि साइंस पड़ लिए इंगलेज ग्रामर पड़ लिए मैट् सब्जेक्ट को करना है अब आप लोग बोल रहे होंगे यह टाइम टेबल तो बता नहीं रहा हो तो टाइम टेबल इसली नहीं बता रहे है क्योंकि सब्की अलग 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 होती है और एक्सपेरिमेंट करते करते तो ठग जाओगे इस वज़ा से आप खुद अपने आप के पीछे नहीं बताने के पीछे एक ही रिजन है सॉलिड रिजन वो क्या है अपको जो बनाना है टास्क टास्क मैक्जीमम इस्टूडेंट जो है टास्क बनाते हैं किसके लिए एक सिंगल डे के लिए एक सिंगल डे के लिए वह अपना टास्क बनाते कि वह एक दिन में क्य करने वाले हैं कि इस टाइप से मैक्जिमाम इस्टूडेंट करते मैं दो तीन बच्चों से अभी जस्ट यह वीडियो जो रिकॉर्ड कर रहा हूं उससे पहले बात किया हूं तो वह ही रिपलाई कि कि वह खुद की टाइम टेवल फॉलो नहीं कर पाते लेकिन बाद में वह घर में राते तो घर की सबसे कहीं न कहीं हमें चलना पड़ते इसलिए थोड़ी सी मुस्किल हो जाती तो आपको सिंगल डे के लिए स्पेसिफिक टास्क बनाने लिए कैसा टास्क अब ध्यान से सुने अब लोग जैसे कि सिंगल डेक लिए टास्क कैसा होता है जैसे स्कूल से तो आप देख लो कि भाई जो हो मुझे कंप्लीट करना है मैं कल यह पढ़ाने वाली है तो मुझे एक बार उसको रीड करना है ठीक है फिर मुझे खुद के लिए एक वह करना इस ट्रेप से अपना को कंप्लीट हो जाता है कितना भी टाइम हो मैं यहां पर बजे नहीं बता रहा हूं इसलिए आपको 7-6 छैसे 7 यह वाली नहीं बता रहा हूं आपको इन चीजों को समझना है कि मुझे हम वाक कर लिए फिर जो पढ़ाने वाले उसको रीड करना इस टैपस अप समझे और फ तो दिन में तिन दिन में स्टेप से आप बनाओ चीजों को समझो और अपलाई करो उसको बैए किती है समझ में कि आपको सिंगल डे के लिए टास्क बना लेना मेरे हिसाब से आप बोल सकते इसको कि आपको सिंगल डे का टास्क बनाना कि मुझे आज यह यह करना है यह आप ब करना है पूरा मैस पर लेना एक दिन में पूरी के मैश्टी पार ऐसी बड़ा-बड़ा टास्क का बीज़े मत बना अभी पहले चोटा-चोटा-चोटा-चोटा कर लो उसके बाद फिर बड़ा-बड़ा आपको करना है कि फिर एक दिन ऐसा आगा एक्जाम फाइनल बोर्ड ए आप लोग बनाते चलिए तो फिर नेश्ट जो है आप इसमें देखो टास्क तो बना लोगे लेकिन उसको ध्यान रखना जरूरी नहीं है कि आप एक दिन का टास्क का बना है कि मुझे यह करना फिर दूसरा दिन सो रहा है घुम रहा हो खेल रहा है इस तैप सो रहा है तो आपको रेगुलर ठीक है आपको रेगुलर उस चीज़ को मैंटेन करना है अब भले टाइम टेबल मद बनाओ लेकिन इस चीज़ को ध्यान में रखो कि मुझे रगुलर तीन गंटे-चार घंटे इससे ज्यादा नहीं लगती जो टॉपस स्टुरेंट उन लोगों से बात क इतने में सब अठके इतने घंटे ही पढ़ाई करके आज 90 प्लस लाया है टॉप टेन लिस्ट में नाम आया है सिर्फ इतने चार-पांच घंटे पढ़ाई करके मैक्जीमम जो है पांस इच्छा हो सकते लेकिन 7-8-10-12 घंटा नहीं हो सकता क्योंकि इतने टाइम में घर में पढ़ाई कर लेता हो तो मैं अच्छा सच्छा अच्छीव कर सकते हो इन चीजों को आपको ध्यान में रखना है आया समझ में ठेक फिर आगे बढ़ते हैं तो टाइम टेबल आपको जैसे की है सब को जो रहता कि किस टाइप के हम टाइम टेबल बनाए तो आप लोग को यहां अग्यां ट्रीव बनाओ सिंपल सा कि मुझे कम से कम लगब हम टाइम डिशाइड कर सकते हो कि मुझे इस बज़े इतना टाइम इतना पढ़ना नॉर्मल सा बिक्तम बड़ा सक और सोना है कब उठना ब्रस करना नहाना है घूमना है फोन लगाना है ऐसा वाल एक्दम में केक्ट वाला मत करो नॉर्मल सब को जब टाइम मिले मुझे पढ़ना मतलब पढ़ना सब को बनाना है क्लियर है आई होप आप सभी लोगों को जो है समझ आया होगा कहीं पर कोई डाउट होगा तो कमेंट करके ज़रूर बता देना ठीक है क्योंकि कमेंट्स के हम जाने की पूरी कोशिसेस रहेगी ठीक है तो फिर जाज वार जाज चतिस गण मिलते आने वाले इंपोर्टेंट वीडियो में